Hello everyone, welcome to a class of TYBCom 6 sem. Subject है Financial Accounting और टॉपिक चल रहा है Underwriting of Shares and Debentures. आज करेंगे सम नंबर वन एंड टू, यानी लेक्चर नंबर थ्री है। आई बटन में Introduction है, दो पार्ट में किया Introduction को, नॉर्मल और कैलकुलेशन पार्ट है जिसमें कमीशन वगैरह किस तरह कैलकुलेट करना वो देखना है आपको। हमारा प्रीवियस टॉपिक जो हुआ था कॉस्ट अकाउंटिंग पे हुआ था, नेक्स्ट सब्जेक्ट था हमारा। Process Costing भी हो गया है, Marginal Coasting भी हो गया है, वो भी चेक करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। आज करना है हमें सम नंबर वन और टू। तो आज कर रहे हैं बच्चों हम लोग सम नंबर वन मार्क्ड अप और अनमार्क्ड अप एप्लीकेशन के बारे में बात करना है, जो आपका एक्चुअल सम है बेसिक है, तो दो दो सम एक साथ कर सकते हैं हम लोग। और बच्चों ये टेबल आपको हमेशा याद रखना है, अनमार्क एप्लीकेशन तक ज़रूर लिख के रखें पहले से। नेट लायबिलिटी के आगे और भी कैलकुलेशन है, वो सम जैसे जैसे हम प्रोग्रेस करेंगे स्टेप बाय स्टेप तो ये और भी कैलकुलेशन बढ़ने वाला है। हाँ, अनमार्क एप्लीकेशन तक तो ये कॉमन ही रहेगा हर सम के अंदर। रेशो बेसिस हमारा रेशो का कॉलम बनाना है, जितने भी अंडरराइटर है उनके नाम आएंगे और ये टोटल कॉलम में। क्वेश्चन में है ए लिमिटेड कंपनी है, एक लाख इक्विटी शेयर इशू कर रही है। The whole of the issue was underwritten by तीन नाम है, फोर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट और थर्टी परसेंट, एक्स वाई जेड, तीन अंडरराइटर है अपने पास और इनका रेशो बन भी गया फोर थ्री थ्री। रेशो आपको डायरेक्टली समझ में आएगा। और ग्रॉस लाइबिलिटी का आपका जो अंडर रिटर्न का जो भी आप शेयर दे रहे हो वही ग्रॉस लाइबिलिटी का रेशो रहेगा हमेशा हर सम में। तो सबसे पहले आपको हमेशा हर सम में रेशो कैलकुलेट करना है ग्रॉस लाइबिलिटी का। एक लाख इक्विटी शेयर में एप्लीकेशन आ रहा है अस्सी हज़ार का, अच्छी बात है, यानी बीस हज़ार अभी भी नहीं आया। और यहाँ पे बोला है कि भाई अंडरराइटर पूरा होल कंसिडर कर रहे हैं एक लाख, तो यहीं से पिक्चर क्लियर हो रहा है कि भाई अभी भी बीस हज़ार शेयर रहने वाला है, यानी आपका जो मेन आंसर रहेगा नेट लाइबिलिटी, यानी अंडरराइटर के ऊपर जो जिम्मेदारी बनने वाली है वो बीस हज़ार शेयर की है, यानी और तो सब में देखेंगे। फिर बोलता है out of which application twenty thousand share had a stamp of X, ten thousand of Y and twenty thousand of Z, यानी इस अस्सी हज़ार में जो एप्लीकेशन आया है उसमें से स्टैम्प किया हुआ है, यानी मार्क्ड किया हुआ है, तो ये मार्क्ड एप्लीकेशन है, इसके बारे में हर सब में रहेगा, इसको ध्यान देना, मार्क्ड एप्लीकेशन, अनमार्क्ड एप्लीकेशन। तो अस्सी हज़ार में से twenty plus ten plus twenty यानी फिफ्टी थाउजेंड मार्क्ड हो गया। अस्सी में से पचास मार्क्ड है तो थर्टी थाउजेंड अनमार्क्ड है। The remaining application thirty thousand share did not bear any stamp, नहीं बोला होता तो भी कैलकुलेशन मैंने बता दिया आपको। Show the liability of underwriters, underwriters की लाइबिलिटी बताइए। डायरेक्ट तो बता दिया मैंने बीस हज़ार आने वाला, बाइफिकेशन करके बताना आपको।
तो सबसे पहले सम में देखो रेशियो निकालना ग्रॉस लाइबिलिटी का, एक छोटा सा वर्किंग नोट साइड में कर लेना कि आपको टोटल जो शेयर है एक लाख है, पब्लिक का एप्लीकेशन हमेशा दिया रहेगा वो देखना आपको। तो एक लाख में से अस्सी हजार ही एप्लीकेशन आया, इस अस्सी हजार में बाइफिकेशन है, मार्क्ड बताया था मैंने आपको पचास हजार का, तो अनमार्क कितना हो गया थर्टी थाउजेंड। और फिर एंड में आपको बैलेंस बताना है कि वह एक्चुअल नेट लायबिलिटी बाकी कितनी है। तो एक में से अस्सी का एप्लीकेशन आया, बट ऑब्वियसली कितना बाकी रहने वाला है बीस हजार। तो ये आंसर आपका बीस हजार एंड में आना चाहिए। बाइफिकेशन ग्रॉस लायबिलिटी शुरू करते हैं एक लाख से। एक लाख को फोर थ्री थ्री में डिस्ट्रीब्यूट करना है आपको, यानी दस आया, एक लाख डिवाइड बाय टेन तो कितना आता बच्चों दस हजार। तो दस हज़ार इंटू फोर्टी, दस हज़ार थर्टी एंड दस हज़ार इंटू थ्री, यानी फोर्टी थर्टी थर्टी, ये रेशियो बांट दिए। मार्क्ड एप्लीकेशन कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, गिवन दिए, इन्फॉर्मेशन नहीं दिया रहा तो रेशियो लेते हैं, मगर यहाँ पे गिवन है यानी डायरेक्टली बाइफिकेशन दिया हुआ है। एक्स का ट्वेंटी है, पचास हज़ार का बाइफिकेशन डायरेक्ट दिया हुआ है, एक्स का कितना है ट्वेंटी है, वाई का टेन है और जेड का ट्वेंटी, बाइफिकेशन दिया हुआ है, गिवन लिख दिया हमने, माइनस कर लेते हैं। तो ये चेक करते रहना आपको कि नेगेटिव नहीं आना चाहिए, ये फिलहाल नेगेटिव तो नहीं है, अनमार्क में आ जाते हैं, अनमार्क थर्टी थाउजेंड है। अब थर्टी थाउजेंड के बारे में कोई बाइफिकेशन नहीं, तो अगेन वही ग्रॉस लाइबिलिटी रेशियो अप्लाई करेंगे हम लोग थर्टी थाउजेंड के लिए। अगेन डिवाइड बाय टेन यानी थ्री थाउजेंड आया, थ्री फोर ज़ीरो ट्वेल्व, बारह हज़ार, थ्री जीरो नाइन, नौ हज़ार, नौ हज़ार, यानी बारह हज़ार, नौ हज़ार, नौ हज़ार। माइनस कर लेते हैं, बीस में से बारह आठ, फिर ग्यारह, फिर एक, ठीक है। एनी वापस से चेक करें, आंसर नेगेटिव नहीं है। नेगेटिव आना यानी वो एजेंट ने एक्स्ट्रा बेच दिया आपका शेयर, यानी वो प्रॉफिट वाला बंदा है अपने लिए, और जो ने पॉजिटिव यानी अभी तक इन्होंने हमारा शेयर बेचा नहीं है, तो अभी भी इनके ऊपर नेट लायबिलिटी बनती है। तो यहाँ पे तो सब पॉजिटिव ही आ रहे हैं, और आप पूरा टोटल चेक करें तो ये भी आंसर कितना था बीस, और ये भी आंसर कितना था बीस, ये मैच होना चाहिए अपना। तो ये बाइफिकेशन को आपको समझना है। एक और कर लेते हैं बाइफिकेशन, क्वेश्चन नंबर टू भी लिया हमने यहाँ पे। साइबरटेक लिमिटेड इशू वन लाख, एक लाख दे रहे हैं अपने अंडर राइटर है ABC, ratio twenty five thirty forty five percent. Ratio देखो पहला हमेशा ग्रॉस लाइबिलिटी का रेशियो पहला हमेशा लिख के रखो। टोटल लाइबिलिटी एक लाख की है, एप्लीकेशन आया अस्सी हजार का, इस अस्सी हजार में सोलह ए का स्टैंप है, यानी मार्क्ड की बात कर रहा है, मार्क्ड एप्लीकेशन की, सोलह बीस और चौबीस, अच्छी बात है। टोटल करेंगे तो आता है बीस तीस चालीस पचास साठ, साठ हजार मार्क्ड हुआ।
The remaining application did not bear application, तो कोई, अ, जो रिमेनिंग शेयर है उनके ऊपर स्टैम्प नहीं है, यानी अनमार्क्ड है। तो 80 में से 60 निकल गया, कितना बचा? 20,000। वर्किंग नोट हमेशा बना के रखे साइड में, तो अपने लिए कैलकुलेशन इजी बनेगा। टोटल लाइबिलिटी से शुरू करें, एप्लीकेशन कितना मिला वो देख लें, और इस 80,000 का बाइफिकेशन मार्क अभी बताया था मैंने कितना आया था, 60,000, 16, 20 और 24। और जो बच जाता है बोला हो या नहीं बोला वो अनमार्क्ड ही रहता है, यानी 20,000 बचा। और आपको एंड में टोटल नेट लाइबिलिटी बतानी है, टोटल एप्लीकेशन और एप्लीकेशन रिसीव्ड में से लाइबिलिटी 1 लाख की है, एप्लीकेशन रिसीव्ड 80, यानी 20,000 बैलेंस बचने वाला है। यह हमेशा बैलेंस यहाँ से मैच होना चाहिए। डिस्ट्रीब्यूशन हमेशा टोटल लाइबिलिटी यानी ग्रॉस लाइबिलिटी से करें, 25, 30, 45, ये 5 से भी डिवाइड होता है, आप 5 का, अ, रेशो भी बना सकते हैं, 5 5 और 25, यानी 5 रेस टू 6 रेस टू 9 बनता है। यानी आओ कैलसी है तो हेडेक ही नहीं, डायरेक्टली आप कैलकुलेट करें। अ, कितना बन जाएगा बच्चों ये प-, 5 50 60 70 80 90 100 ही बना। तो 1 लाख को 100 से अगर डिवाइड करें 1000 आया, 1000 इंटू ट्वेंटी फाइव पच्चीस हज़ार, हज़ार इंटू थर्टी थर्टी थाउजेंड, बाइफिकेशन कर ले। मार्क्ड एप्लीकेशन का, अ, रेशो की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उन्होंने बाइफिकेशन करके दिया हुआ है। 16 20 24 माइनस करेंगे, बैलेंस आया हमारा। अब बैलेंस में से अनमार्क को भी माइनस कर लेते हैं। अनमार्क कितना है, 20,000। अनमार्क का रेशो नहीं दिया हुआ है तो ऑब्वियसली हम लोग ग्रॉस लाइबिलिटी ही लेंगे। अगेन ये 100 है, 100 से डिवाइड किया 200 आया, 200 इंटू ट्वेंटी फाइव, दो सौ इंटू थर्टी, दो सौ इंटू फोर्टी फाइव, माइनस कर लें इसको भी। नेगेटिव चेक करें, नेगेटिव तो नहीं आ रहा है, ये नेगेटिव आ गया यानी आपका स्टेप बढ़ जाएगा, कैलकुलेशन बढ़ जाएगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आपको मैं एक्सेस, कोई भी एक, अ, अंडरराइटर एजेंट जो है वो एक्सेस ज़्यादा बेच देता है तो उसका प्रॉफिट जो होता है वो रिमेनिंग वाले के ऊपर बांट दिया जाता है, यानी लाइबिलिटी उसकी कम हो जाती है, बाकियों की लाइबिलिटी को वो बेयर कर देता है वो। तो वो कैलकुलेशन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि अगर, अ, कोई भी अंडरराइटर का आंसर नेगेटिव आ रहा है यानी एक्सेस में जा रहा है वो बेचारा, तो उसका प्रॉफिट किस तरह बांटना है वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फिलहाल हमारा आंसर मैच कर रहा है। बाइफिकेशन बहुत सिंपल है, सबसे सिंपल चैप्टर है आपका TYBCOM के अंदर, खाली आपको टेबल याद होना चाहिए, वर्किंग नोट से करेंगे तो ये इजीली और सिंपल वे में आपका सम हो जाएगा। होप सो यहाँ तो कोई डाउट नहीं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे बच्चों। Thank you, thank you for watching the video, God bless you.